हाल ही में हिंदी दिवस के दिन आपने कहा कि हिंदी एक ऐसी भाषा है जो देश को जोड़ सकती है, देश को समेट के एक साथ ला सकती है। उसके ऊपर बहुत सारी चर्चा हो गई। उसके बाद ममता जी ने अपना कुछ स्टेटमेंट दिया, स्टालिन ने कुछ कहा, सबने अपनी अपनी सबने कहा कि ये जो है स्टेटमेंट ठीक नहीं है और उसका विरोध किया। आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मैंने मेरा भाषण पूरा, मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि पूरा सुन लीजिएगा। मैंने सबसे पहले कहा था कि हमारी सभी भारतीय भाषा को मजबूत करना चाहिए, ताकत देनी चाहिए, परंतु कई बार सब राज्यों के बीच में कोऑर्डिनेशन में अंग्रेजी का उपयोग होता है, इसकी जगह अगर हिंदी का उपयोग होता है तो हमारी भाषा है, इसको ताकत देनी चाहिए और वो क्षमता हिंदी में पड़ी है।
तो आप अंग्रेजी के परिप्रेक्ष्य में कह रहे थे कि ना कि और भाषाओं की।
मैंने बार बार उसमें भारतीय भाषाओं को मजबूत करने की बात कही है। हिंदी की कोई भारतीय भाषा से स्पर्धा नहीं है। मैं भी नॉन हिंदी प्रदेश से आता हूं।
जी, और सुनते हैं कि आपके मंत्रालय में आपने आते ही हिंदी पे बहुत ज़्यादा बल दिया, ज़्यादातर काम।
नहीं, मेरे मंत्रालय का तो राजभाषा विभाग ही मेरे मंत्रालय का एक अंग है।
जी, प्रधानमंत्री ने इधर बीच Tamil भाषा की सराहना की, तारीफ की।
हाँ, सबसे पुरानी भाषा है।
हाँ, कहा सबसे पुरानी भाषा है और इस बार वेष्टी पहनकर जो है वहाँ पे भी गए। तो क्या ये इस वक्त आप लोगों की अब साउथ को वो करने का, साउथ में जो आपकी प्रेजेंस वीक है उसको आप मजबूत करने का, ठोस करने का ये एक वो तरीका भी है?
नहीं नहीं, ये देश के सभी संस्कृतियों को प्रधानमंत्री जी रिप्रेजेंट करते हैं, इसको अलग तरीके से नहीं देखना चाहिए।
तो ये हिंदी वाला ये आरएसएस से प्रभावित नहीं है, वन नेशन वन लैंग्वेज इस तरह की कोई बात नहीं है हिंदी वाले में।
देखिए, मैंने स्पष्टता कर दी, फिर से कहता हूं, मेरे उसी भाषण को उठाकर सबने देखना चाहिए जिसमें मैंने बार बार कहा है कि स्थानीय भाषाओं को बल देना चाहिए, स्थानीय भाषाओं को मजबूत करना चाहिए और हमारी कोई भी स्थानीय भाषा विदेश की किसी भी भाषा से बहुत समृद्ध है।